दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल YOUR INTRADAY COACH में। दोस्तों जैसा कि कल वीडियो में बताया था, जो ये वीडियो मैंने आप लोगों को डाला था, कल वीडियो में बताया था कि आज मार्केट कैसे रिएक्ट कर सकता है। देखिए सेम वैसा ही हुआ। मैंने कल आपको वीडियो में बताया था कि मार्केट में ये है हमारा बाइंग जोन। मार्केट में जब भी एक करेक्शन आता है या प्रॉफिट बुकिंग आती है तो यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। और हमने आपको इक्यावन हज़ार आठ सौ से बावन हज़ार का लेवल बताया था और मार्केट ने इक्यावन हज़ार दो सौ के आसपास से इक्यावन हज़ार सात सौ पचास का लेवल टच कर लिया। यहाँ पर मार्केट आएगा, यहाँ से एक सेलिंग जोन आएगा, यहाँ से मार्केट आएगा, यहाँ से एक सेलिंग जोन आएगा। तो ये मार्केट में लेने का तरीका है कि कहाँ पर आप ट्रेड को ले सकते हो। तो ये बाइंग जोन है, ये सेलिंग जोन है, यहाँ पर एक सेलिंग आएगी। ऐसा नहीं होगा कि मार्केट एकदम से यहाँ से ऐसे निकल जाए, वहाँ से ऊपर जाएगा, यहाँ पर एक सेलिंग जोन आएगी, उसके बाद दोबारा में मार्केट भले इस लेवल को क्रॉस कर जाए। तो यही तरीका होता है मार्केट में। और मार्केट में मैंने जैसा बोला था कि बूंद बूंद करके घड़ा भरता है, छोटा छोटा ट्रेड लेके। अगर मैं आज का आपको ट्रेड दिखाऊं तो मेरा ट्रेड में इकतालीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ है। और आप देख सकते हो कि मैंने जो ट्रेड लिया है उसमें छोटे छोटे प्रॉफिट भी हैं, तीन हज़ार सात सौ का, चार हज़ार का, बारह सौ पैंतालीस का, सोलह सौ रुपये का लॉस भी है, ग्यारह हज़ार का प्रॉफिट, बाईस हज़ार का प्रॉफिट। बूंद बूंद करके घड़ा बढ़ता है। जैसा हम आपसे कहते हैं कि मेरा रोज का टारगेट बीस हज़ार से तीस हज़ार होता है, उसके बाद मैं स्टॉप लॉस लगा देता हूं। अगर कुछ एक्स्ट्रा मिल गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो बीस से तीस हज़ार के आसपास मैं प्रॉफिट बुक करता हूं। आप लोगों के लिए मैं इसको रिफ़्रेश कर देता हूँ, मैं बार बार रिफ़्रेश कर देता हूँ जिससे कि आप लोगों को यकीन हो जाए। बहुत से लोग कहते हैं कि ये फेक अकाउंट है, तो ये फेक अकाउंट नहीं है। मैं आपको ऑर्डर बुक दिखा सकता हूँ। नौ बज के उन्नीस मिनट से मेरा ट्रेड स्टार्ट हुआ था। क्वांटिटी देखिए नब्बे, नब्बे, एक सौ अस्सी, नब्बे, तीन सौ। मैक्सिमम क्वांटिटी हमारी तीन सौ आपको दिखेगी। तीन सौ के ऊपर ट्रेड मैं करता नहीं हूँ जनरली। एक सौ पचास क्वांटिटी, एक सौ बीस क्वांटिटी। तो आप इसको देख के आप आइडिया लगा सकते हो चार्ट पर जाके कि मैंने कब सेल किया, कब बाई किया। पोजीशन पे देखेंगे तो आपको इकतालीस हज़ार का प्रॉफिट दिख रहा होगा। और nifty की अगर हम बात करें तो nifty में भी कल हमने आपको जो बताया था, मैंने कहा था कि यहाँ पर एक बाइंग जोन है, यहाँ पर मार्केट आएगा तो एक बाइंग प्रेशर आएगा जो मार्केट को ऊपर ले जाएगा। और कहाँ तक ले जाएगा मार्केट को? इस लेवल तक ले जाएगा। इस लेवल पर सेलिंग प्रेशर आएगा। मैं बार बार कहता हूं कि मार्केट को समझने की कोशिश करिए। यहाँ से सेलिंग प्रेशर आएगा, मार्केट नीचे जाएगा। एक बार मार्केट नीचे जाएगा तभी इस लेवल को क्रॉस करेगा। ऐसा नहीं होगा कि एक बार में इस लेवल को क्रॉस कर दे। ये मार्केट का रूल होता है कि मार्केट किस तरह से बिहेव करता है। हमेशा मार्केट इस तरह से up and down, up and down करता हुआ चलता है। ये जहां पर भी मार्केट रिवर्स होता है वो एक रेजिस्टेंस पॉइंट होता है, ये सारे रेजिस्टेंस पॉइंट है। तो उसी तरह से जो है मार्केट में मूवमेंट आता है। तो आप मार्केट को जिस दिन समझने लगेंगे, प्राइस एक्शन को समझने लगेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस को समझने लगेंगे, तो आपको क्लियर हो जाएगा कि मार्केट में हमको किस तरह से ट्रेड लेना है। तो जैसा हमने कल आपको बताया था कि यहाँ से बाइंग आएगी और यहाँ से सेलिंग आएगी, मार्केट अभी तक वैसे ही करता हुआ दिख रहा है। हो सकता है कि मार्केट यहाँ आए, इस ट्रेंड लाइन का जो ईएमए है उसका सपोर्ट ले और फिर मार्केट ऊपर निकले। तो मार्केट में पेशेंस के साथ आपको बैठना पड़ता है और उसके बाद ही आपको ट्रेड मिल, मिलता है। और ट्रेड लेने के बाद भी आपको पेशेंस रखना पड़ता है। मार्केट में अगर आपने सारा सोच समझकर, प्राइस एक्शन देखकर, सपोर्ट रेजिस्टेंस देखकर ट्रेड लिया है और ट्रेड आपके अपोजिट जा रहा है तो आपको डरना नहीं है, स्टॉप लॉस लगा देना है। या तो स्टॉप लॉस होगा या फिर मार्केट कहीं ना कहीं से घूम के आपके टारगेट को अचीव करेगा। तो इसी के साथ दोस्तों इस वीडियो को समाप्त करता हूं। धन्यवाद।